पिछले दिनों उसने तीन RAJYASabha के सांसद दिल्ली से भेजे, उनमें एक भी आदमी एस सी का नहीं था, सब उसने अपनी बिरादरी के या जनरल कैटेगरी के लोगों को भेजा। तो ऐसे जो लोग हैं जो कहते कुछ हैं, करते कुछ हैं, झूठ बोलते हैं और वो समर्थन लेते हैं एस सी समाज का और भागीदारी देने के नाम पर वो राजेंद्र पाल का इस्तीफा जबर जबरन ले लेते हैं और उनको हटा देते हैं, उसका इस्तीफा स्वीकार करने के लिए एलजी के पास भेज देते हैं। कहा कि मेरे राष्ट्रीय अध्यक्ष ने मुझे कहा कि आप राजेंद्र पाल गौतम को सपोर्ट करिए, उनको सहयोग करिए, उनके साथ अन्याय हो रहा है और उसके बाद भी अगर वो हमारी पार्टी में आना चाहे तो हम उनका स्वागत करेंगे, हम उनको अपनी पार्टी में लेकर के उनको सम्मानित करेंगे। माननीय नरेंद्र modi जी भारत से बाहर जाते हैं तो वो कहते हैं मैं बौद्ध की धरती से आया हूं और यहां पर बौद्ध की धरती पर बौद्ध की 22 प्रतिज्ञाओं को, बाबा साहब की 22 प्रतिज्ञाओं को लेने वाले का इस्तीफा ले लिया जाता है। मुझे लगता है कि दोहरा मापदंड समाज के सामने आ गया है।
मेरे साथ RLD के राष्ट्रीय महासचिव केपी चौधरी हैं। RLD की कोशिश है कि तेजी से कम से कम बहुजन समाज को जोड़ा जाए। किसानों की पार्टी है RLD, चौधरी चरण सिंह की लेजेसी है और बड़ी संख्या में एससी एसटी ओबीसी को जोड़ने की कोशिश हो रही है। उसी कड़ी में पहले महासचिव थे, अब RLD के महासचिव बनाए गए हैं केपी चौधरी साहब। सर, क्या रणनीति है पार्टी की? बड़ी संख्या में बहुजनों को जोड़ने की कवायद शुरू हो गई है।
देखिए, मैं ये कहूँगा कि ये पार्टी भारत की एक ऐसी पार्टी है जिसने पूरे भारत में राज किया है और इसी पार्टी के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष चौधरी चरण सिंह जी थे, उन्होंने भारत के प्रधानमंत्री के रूप में और भारत के सबसे बड़े प्रांत उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में इस देश को अपनी सेवा दी है। इसी पार्टी के जो चौधरी चरण सिंह जी के बेटे चौधरी अजीत सिंह जी केंद्र की सरकार में करीब 18 साल तक लगातार देश की सेवा में बतौर कैबिनेट मंत्री कार्यरत रहे। अब उनके जो बेटे अर्थात चौधरी चरण सिंह के जो सुपुत्र हैं चौधरी जयंत सिंह जी इस समय पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं और मैं बड़े गौरव के साथ, बड़ी खुशी के साथ ये अपने समाज को कहना चाहता हूं कि जयंत चौधरी जी का जो जन्म है वो भारत से बाहर टेक्सास अमेरिका में हुआ, उनकी शिक्षा भी बाहर लंदन में हुई और वो भारत में आकर के अपने ओबीसी समाज से आते हैं, बड़ी खुली सोच के हैं। हाथरस में जो बेटी के साथ में, हमारी समाज की बेटी के साथ जब उसका जिस तरीके से अन्याय हुआ, उसको न्याय देने के लिए खुद हाथरस पहुंचे, हाथरस में पुलिस की लाठियां खा रहे थे और उनका जो विजन है, अभी उन्होंने तीन इंडक्शन इमीडिएटली अपनी पार्टी में किए हैं। मुझे राष्ट्रीय सचिव से ऊपर करते हुए, पदोन्नत करते हुए राष्ट्रीय महासचिव की जिम्मेदारी दी है। उत्तर प्रदेश शासन में आईजी पद से सेवानिवृत्त वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी ओपी सागर साहब को उन्होंने अनुसूचित जाति जनजाति मोर्चे का राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया है और बहन मायावती जी की बड़ी बहन के बेटे प्रबुद्ध कुमार को उन्होंने अभी राष्ट्रीय सचिव की जिम्मेदारी दी है।
इसी तरीके से अब आने वाले दिनों में और हमारे एस सी समाज की भागीदारी भी पार्टी में आपको दिखाई देगी। और मैं ये कहूँगा कि चौधरी जयंत सिंह जी की जो सोच है, पिछले दिनों राजस्थान में जब अन्याय हुए, पाली में जब डेथ हुई तो हम लोग उदयपुर गए। उदयपुर में हमको डिटेन कर लिया गया एयरपोर्ट पर, नहीं जाने दिया गया। उसके बाद में फिर एक हत्या राजस्थान में हुई, उसको लेकर के राजस्थान में प्रदर्शन हुए। इवन हमारी पार्टी सरकार में हिस्सेदार है, ईरानी राजस्थान में हमारी सरकार, हमारी पार्टी का एक एक मिनिस्टर भी है, उसके बावजूद भी हमारी पार्टी ने जो राजस्थान के अंदर एससी समाज के साथ अन्याय हुआ उसका खुला विरोध किया, उसको लेकर के प्रदर्शन किए। तो मैं ये कहूँगा कि जहाँ तक राष्ट्रीय लोकदल का ताल्लुक है, राष्ट्रीय लोकदल के राष्ट्रीय अध्यक्ष का विजन बहुत बड़ा है, उनका हृदय बहुत बड़ा है, वो S C, S T, O B C, minority सभी समाज के लोगों को साथ लेकर चलने की सोच रखते हैं और जो अनुसूचित जाति समाज के लोगों को और जनजाति समाज के लोगों को भी राजस्थान में बड़ा रिप्रेजेंटेशन देने की बात हो रही है। तो पार्टी में भागीदारी एस सी, एस टी समाज की हर रोज बढ़ती जा रही है और मुझे आशा है कि आने वाले दिनों में राष्ट्रीय लोकदल के माध्यम से हम अपने समाज को एक नई दिशा देने की कोशिश करेंगे।
आप तो चाहते तो BJP, CONGRESS या आम आदमी पार्टी भी ज्वाइन कर सकते थे, ये सब पार्टियां सत्ता में हैं।
देखिए, मैं यहाँ कहूंगा कि नेता की नीयत एक बड़ा सवाल है। एक नेता दिल्ली में है जिसने अभी पिछले दिनों इस्तीफा ले लिया बाईस प्रतिज्ञाओं को लेकर के, और उसी नेता ने पिछले दिनों में तीस परसेंट का हमारा समर्थन ले लिया पंजाब में, बाबा साहब का फोटो लगा करके दिखा करके, और जब उसको लोकसभा में, RAJYASabha में लोगों को भेजने का नंबर आया तो उसने सात के सात सांसद सामान्य जाति के भेजे, एक भी एस सी एस टी का नहीं भेजा। पिछले दिनों उसने तीन RAJYASabha के सांसद दिल्ली से भेजे, उनमें एक भी आदमी एस सी एस टी का नहीं था, सब उसने अपनी बिरादरी के या जनरल कैटेगरी के लोगों को भेजा। तो ऐसे जो लोग हैं जो कहते कुछ हैं, करते कुछ हैं, झूठ बोलते हैं और वो समर्थन लेते हैं एस सी एस टी समाज का और भागीदारी देने के नाम पर वो राजेंद्र पाल का इस्तीफा जबर जबरन ले लेते हैं और उनको हटा देते हैं, उसका इस्तीफा स्वीकार करने के लिए एलजी के पास भेज देते हैं और दिखावे के लिए फिर एक एससी समाज के आदमियों का इंडक्शन कर लेते हैं। मैं पूछना चाहता हूं कि जो आदमी इंडक्ट किया है, ARVINDKEJARIWAL से मेरा सीधा सीधा सवाल है, क्या वो आदमी जो लिया गया है राजकुमार आनंद, वो बाईस प्रतिज्ञाओं का समर्थक है या विरोधी है? ये सवाल करता हूं मैं, ARVINDKEJARIWAL इसका जवाब दें कि राजकुमार आनंद जी जो एससी समाज से आते हैं, क्या वो बाबा साहब की बाईस प्रतिज्ञाओं के समर्थक हैं? अगर हैं तो उनको फिर कैसे इंडक्शन किया जा रहा है? और अगर वो विरोधी हैं तो इसका मतलब यह हुआ कि ARVINDKEJARIWAL साहब बाबा साहब अंबेडकर की सोच का विरोध करते हैं, उनकी बाईस प्रतिज्ञाओं का विरोध करते हैं और आने वाले दिनों में ऐसे नेता जो बाबा साहब का नाम लेकर वोट तो लेते हैं, बाबा साहब की आ, का फोटो दिखा करके सरकार तो बनाते हैं, लेकिन बाबा साहब के समाज का तिरस्कार करते हैं। लेकिन मैं ये कहूंगा कि यहां पर मैं चौधरी जयंत सिंह जी की प्रशंसा जरूर करूंगा कि उन्होंने मुझे फोन करके कहा कि आप अब तुरंत राजेंद्र पाल गौतम से बात करिए, उनको कहिएगा कि उन्हें इस्तीफा देने की कोई जरूरत नहीं है। उसके बावजूद भी अगर वो कोई परेशानी महसूस करते हैं तो हमारी पार्टी के दरवाजे उनके लिए खुले हैं, वो हमारी पार्टी में आए, हम उनको जिम्मेदारी देंगे, उनको सम्मान देंगे। बट उनका जो अपमान हो रहा है बाईस प्रतिशत को लेकर के, उसको राष्ट्रीय लोकदल उसका पुरजोर विरोध करता है।
तो आप तो समर्थन में थे राजेंद्र पाल गौतम के।
नहीं, मैं राजेंद्र पाल गौतम के समर्थन में, बाईस प्रतिज्ञाओं के समर्थन में मैं था। राजेंद्र पाल गौतम के समर्थन में या मेरी पार्टी बाईस प्रतिज्ञाओं के समर्थन में है। यही मैंने कहा कि मेरे राष्ट्रीय अध्यक्ष ने मुझे कहा कि आप राजेंद्र पाल गौतम को सपोर्ट करिए, उनको सहयोग करिए, उनके साथ अन्याय हो रहा है और उसके बाद भी अगर वो हमारी पार्टी में आना चाहे तो हम उनका स्वागत करेंगे, हम उनको अपनी पार्टी में लेकर के उनको सम्मानित करेंगे और उनको बाईस प्रतिज्ञाओं का को लेकर के इस्तीफा देने की कोई आवश्यकता नहीं है।
एक आखिरी सवाल कि क्या लगता है, अभी एक सवाल था कि भारत में के बाहर आरएसएस, प्रधानमंत्री सब कहते हैं कि हम बुद्ध को मानते हैं, बुद्ध के नाम पर चंदा लेते हैं और भारत में लोगों को पता भी नहीं, तो क्या लगता है कि बहुजन नेताओं को भी इस मामले पर ध्यान देना चाहिए कि धम्म के नाम पर जो चंदा ले रहे हैं बाहर से लोग, वो भारत में ही धम्म धम्म के मानने वालों के साथ बुरा व्यवहार कर रहे हैं?
देखिए, ये भंते जी ने जो अभी हमारे राजरत्न अंबेडकर जी जो अभी साक्षात्कार हो रहा था उनका, मैं भी उनके साथ अभी बैठा हुआ था, जो जानकारी उन्होंने बाहर भारत के बाहर जाकर के अभी बताया कि इस तरीके से आरएसएस के लोग बौद्ध धर्म के नाम पर करोड़ों रुपए, अरबों रुपए का यहाँ पर जो है अनुदान बुद्धिस्ट कंट्री से ले रहे हैं और यहाँ पर बौद्ध धर्म की बाईस प्रतिज्ञाओं का विरोध कर रहे हैं। और जो जो अयोध्या मंदिर की खुदाई के दौरान मतलब भगवान बुद्ध की जो वहाँ पर जितना भी उनकी मूर्तियां निकली या जो उनके अवशेष निकले, उनको जिस तरीके से नस्ताबूद किया गया, ये इस भारत के जो व्यवस्था है उसके दोहरे क्षेत्र को दर्शाता है। भारत के प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र modi जी भारत से बाहर जाते हैं तो वो कहते हैं मैं बौद्ध की धरती से आया हूं, और यहाँ पर बौद्ध की धरती पर बौद्ध की बाईस प्रतिज्ञाओं को, बाबा साहब की बाईस प्रतिज्ञाओं को लेने वाले का इस्तीफा ले लिया जाता है। मुझे लगता है कि दोहरा मापदंड समाज के सामने आ गया है और मैं अपने समाज को अपील करूंगा, मैं बाबा साहब अंबेडकर के अनुयायियों से अपील करूंगा कि भाई अब आंखें खोलो, और अगर बुद्धिस्ट कंट्रीज का जो अनुदान आ रहा है और वो गंगा की सफाई में इस्तेमाल हो रहा है या और दूसरे मदों में इस्तेमाल लोग कर रहे हैं, उस पर जांच होनी चाहिए और जो दोषी लोग हैं उनको जेल जाने के लिए तैयार होना चाहिए।
तो ये थे RLD के राष्ट्रीय महासचिव केपी चौधरी। RLD ने 22 प्रतिज्ञाओं का समर्थन किया है। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। कैमरा नसीस के साथ shambhu kumar singh, national Dastak, Delhi.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।